Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number three, find the squares of the following numbers. इसमें बोला है कि Square फाइंड करिए, लेकिन ये नहीं बोला है कि किस मेथड से करिए। लेकिन हम लोग क्या करेंगे कि Diagonal Method यूज करेंगे, जो कि काफ़ी सिंपल है यूज करना। चलिए फर्स्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा 127। तो यहाँ मैंने बना लिया पहले ही, यहाँ पर जो मतलब बॉक्स है, यहाँ पर जो है वन यूज करेंगे, यहाँ टू होगा, यहाँ सेवन होगा, राइट। और यहाँ पर वन टू एंड सेवन। अब यहाँ वन वन में multiply करेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पर जीरो और वन। क्यों? क्योंकि एक डिजिट आ रही है ना multiply करने पर। वन इंटू वन करेंगे तो क्या आएगा, एक ही आएगा, वन आएगा। और वन लिखेंगे तो जीरो पर लिखेंगे, फिर वन लिखेंगे। अब यहाँ वन इंटू करेंगे तो क्या आएगा, टू आएगा, और यहाँ लिखेंगे जीरो और यहाँ पर क्या लिखेंगे टू। वन सेवन जा सेवन आएगा और जीरो लिखेंगे, आगे लिखेंगे सेवन लिखेंगे। टू वन जा टू आएगा तो जीरो लिखेंगे, टू लिखेंगे। टू टू जा फोर आएगा तो जीरो लिखेंगे, फोर लिखेंगे। टू सेवन जा फोर्टीन आएगा तो यहाँ लिखेंगे वन और फोर। सेवन वन जा सेवन तो जीरो सेवन लिखेंगे। सेवन टू जा फोर्टीन तो वन लिखेंगे और यहाँ लिखेंगे फोर। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन लिखेंगे फोर और यहाँ लिखेंगे नाइन, राइट। तो अब यहाँ पर हमें मिल जाएगा सौ। अच्छा, यहाँ पर पहले अभी सम करना है तो पहले हम यहाँ पर एक लाइन खींच लेते हैं। देखिए यहाँ पर ऐसे, फिर यहाँ पर ऐसे, फिर ये ऐसे, फिर यहाँ, फिर यहाँ और यहाँ। देखिए यहाँ पर नाइन लिखेंगे तो यहाँ पर नाइन ही केवल होगा। और यहाँ पे देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व मीन्स ट्वेल्व हो जाएगा। और यहाँ seven four one four seven means seven two जा fourteen, fourteen and four eighteen, eighteen and two twenty, मतलब ट्वेंटी होगा ये। सबका सम कर देंगे केवल। और यहाँ पे देखिए ऐड करेंगे इन सबको तो टू टू फोर मिलेगा। यहाँ सम करेंगे मिलेगा तो वो वन मिलेगा केवल। यहाँ पे तो जीरो ही है, जीरो रख लीजिए वैसे। तो क्या मिलेगा अब यहाँ पर, अब हमें मिल गया सो वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का क्या होगा Square. ये जो यूनिट स्पेस का डिजिट है बस रखते जाइए, नाइन हो जाएगा। यहाँ पर यूनिट स्पेस का डिजिट टू है तो टू रखिए, और वन जो टेन स्पेस का डिजिट है उसको ले जाकर के इधर ऐड कर दीजिए। तो ट्वेंटी में यदि ऐड करेंगे वन तो कितना मिलेगा, ट्वेंटी वन मिल जाएगा। ट्वेंटी वन का जो यूनिट स्पेस का डिजिट है वो वन है, तो वन रख दीजिए यहाँ पर। और जो टू बचा, टू को इधर ले जाकर के फोर में multiply, फोर में प्लस कर दीजिए तो मिलेगा सिक्स। सिक्स जो है सिंगल डिजिट है तो ये सिक्स को उतार लीजिए। उसके बाद से यहाँ पर क्या है, वन सिंगल डिजिट है तो वन को उतार लीजिए। फिर जीरो है तो जीरो को तो उतारने की जरूरत नहीं नहीं है। तो ये हमारा Square आ गया sixteen thousand one hundred twenty nine. Okay, तो हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। अब चलते हैं सेकेंड करने। यहाँ पर फाइव जीरो थ्री, अच्छा फाइव जीरो थ्री रहेगा तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं यहाँ से। फाइव जीरो थ्री, तो क्या करेंगे, यहाँ पर फाइव लिखेंगे, यहाँ जीरो रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा, थ्री रहेगा, और यहाँ भी फाइव ले लेंगे, जीरो ले लेंगे, यहाँ पर थ्री ले लेंगे। अब देखिए फाइव हो जाएगा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, टू फाइव लिखेंगे, फाइव जीरो जीरो हो जाएगा, जीरो जीरो लिखेंगे, फाइव थ्री फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन लिखेंगे, जीरो से लिखेंगे फाइव में तो फाइव जीरो जीरो हो जाएगा तो जीरो जीरो लिखेंगे, जीरो जीरो जा जीरो ही होता है, जीरो हो जाएगा, जीरो थ्री जा जीरो जीरो होता है, जीरो हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा तो फिफ्टीन लिखेंगे, थ्री जीरो जीरो होता है तो जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा तो जीरो नाइन। ठीक है, इसमें बहुत सिंपल हो जाएगा, यहाँ पे बहुत सारे जीरो हो गए हैं <laughs> तो यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये नाइन हो जाएगा, यहाँ पे ऐड करेंगे तो जीरो ही आएगा, यहाँ ऐड करेंगे तो फाइव फाइव टेन हो जाएगा, यहाँ ऐड करेंगे तो वन वन टू होगा, और यहाँ ऐड करेंगे तो फाइव आएगा, फिर यहाँ ऐड करेंगे तो ओनली टू आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, अब हमें आंसर लिखना है, तो इसको क्या करेंगे, यहाँ पर सो फाइव हंड्रेड थ्री का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए नाइन यहाँ पर हो जाएगा, यूनिट स्पेस का डिजिट, ये भी जीरो है, जीरो लिख देंगे, यहाँ क्या है, जीरो है, जीरो लिख देंगे, यहाँ वन जो है इधर जाकर के ऐड हो जाएगा तो टू प्लस वन क्या मिल जाएगा, थ्री मिल जाएगा, थ्री जो है सिंगल डिजिट है, थ्री को उतार लेंगे। उसके बाद जो है इसके बाद वाला नंबर क्या है, फाइव आया, फाइव को ऐसे उतार लेंगे। उसके बाद क्या आया, टू आया, टू को उतार लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो गया twenty five lakh three thousand nine. Okay, तो हमारा हो गया सेकेंड पार्ट में। अब करते हैं थर्ड वन, तो हमें ये से इरेज करना पड़ेगा, पहले इरेज कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो है थर्ड पार्ट, थर्ड हमारा है फोर फाइव वन, तो यहाँ पर भी हमें बनाना पड़ेगा और हम इसे करेंगे Diagonal Method से ही, क्योंकि Diagonal Method जो है सिंपल है बिल्कुल यूज करना, और हमारा आसान से मतलब एकदम करेक्ट करेक्ट आंसर जो है निकाल सकते हैं बिना किसी डर के और बिना किसी गलती के, क्योंकि इसमें सिंपल एकदम हो जाता है, क्योंकि multiply करना है छोटे छोटे नंबर से, तो कोई भी गलत होने का चांस एकदम घट जाता है। तो ये हम कर लेंगे ऐसे, डायगोनल्स बना लेते हैं, Diagonal Method है। ओके, ये हमारा कंस्ट्रक्शन हो चुका। अब यहाँ पे फोर फाइव वन है तो यहाँ लिख लेंगे फोर फाइव, यहाँ वन है, फिर यहाँ लिखेंगे फोर, फिर यहाँ लिखेंगे फाइव वन। अब multiply करिए, फोर फोर सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे सिक्सटीन, फोर फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी, फोर वन जा फोर, जीरो लिखेंगे यहाँ पे, फोर लिखेंगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो टू लिखेंगे यहाँ पे, जीरो लिखेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव यहाँ पे हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव होगा तो जीरो लिखेंगे, यहाँ पे फाइव लिखेंगे, वन फोर जा फोर होगा तो जीरो लिखेंगे, फोर लिखेंगे, फिर वन फाइव जा फाइव होगा तो जीरो लिखेंगे और फाइव लिखेंगे, वन वन जा वन होगा तो जीरो लिखेंगे और वन लिखेंगे।
अब यहाँ पर हम Squares लेंगे, यहाँ पर सबका सम करेंगे पहले यहाँ पर डायगोनल्स का। तो यहाँ पर जो मिलेगा हमें मिलेगा वन, यहाँ ऐड करेंगे तो मिलेगा टेन, फाइव फाइव टेन हो जाएगा। यहाँ ऐड करेंगे कितना मिलेगा देखिए फोर फाइव नाइन और नाइन फोर थर्टीन, थर्टीन का थर्टीन लिखेंगे यहाँ पर। यहाँ पर हो जाएगा टू, यहाँ ऐड करेंगे तो टू ही बस है यहाँ पर। यहाँ हो जाएगा सिक्स टू टू मतलब टेन हो जाएगा यहाँ पे, और ये आपका वन है। तो हमने यहाँ पर सबको कर लिया है। अब यहाँ पर Square ले सक-, निकाल सकते हैं। सो फोर हंड्रेड फिफ्टी वन का जो Square होगा वो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर वन है केवल, तो वन को ऐसे रख देंगे। उसके बाद से यहाँ पर जीरो ले लेंगे और जो टेंस प्लेस का डिजिट है वन उसको इसमें ला करके ऐड कर देंगे, मतलब कि प्लस वन यहाँ करेंगे, मतलब कि हो जाएगा फोर्टीन। फोर्टीन का फोर जो है यहाँ लिखेंगे, अब वन जो है इसमें ला करके ऐड कर देंगे, मतलब कि प्लस वन करेंगे, मतलब थ्री मिल जाएगा। थ्री का यूनिट प्लस ला करके यहाँ रख देंगे तो थ्री ही रख देंगे यहाँ पर। उसके बाद से टेन का जीरो रख देंगे यहाँ पर, और टेन प्लस जो है इसको ला करके यहाँ रखेंगे, जो ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, टू मिल जाएगा। मतलब ये मिल गया twenty lakh three thousand four hundred one. ये आपका आंसर हो गया थर्ड का। अब फोर्थ करते हैं। देखिए एकदम यहाँ से करेक्ट आंसर निकल रहा है और सिंपल तरीके से निकल जा रहा है। अब यहाँ पे करेंगे एट हंड्रेड सिक्सटी टू का इसी मेथड से, Diagonal Method से, ठीक है, क्योंकि Diagonal Method जो है इजी मेथड है। ओके, तो हम यहाँ पर खींच लेते हैं। ओके ठीक है, तो अब यहाँ पर हम डायगोनल्स बना लेते हैं पहले। ये हो गया डायगोनल, यहाँ हो गया, और ये हो गया डायगोनल, इसके बाद ये हो गया डायगोनल एंड दिस वन। अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं एट सिक्स एंड टू, यहाँ लिख लेंगे एट सिक्स एंड टू। अब देखिए multiply करते हैं तो एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स एंड फोर लिख देंगे, एट सिक्स जा फोर्टी एट लिखेंगे फोर एंड यहाँ लिखेंगे एट, एट टू जा sixteen, one and six, six eight जा फोर्टी एट, फोर लिखेंगे एट हो जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री लिखेंगे सिक्स लिखेंगे, सिक्स टू जा ट्वेल्व तो वन लिखेंगे टू लिखेंगे, टू एट जा सिक्सटीन का वन हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व का वन हो जाएगा टू हो जाएगा, टू टू जा फोर, यहाँ लिखेंगे जीरो और यहाँ लिखेंगे फोर। ओके, अब यहाँ पर हम पता है क्या करना है, ऐसे एरो बन जाएगा।
अब यहाँ पे मिलेगा फोर, यहाँ पे ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, टू टू फोर हो जाएगा यहाँ पे। अब सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा, सिक्स थ्री जा थर्टी सिक्स एटीन हो जाएगा, एटीन नाइनटीन ट्वेंटी, मतलब ये ट्वेंटी हो जाएगा। ये पूरा ऐड करने पे क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी मिल जाएगा। यहाँ ऐड करिए पूरा ये, मतलब ये जो एरो जहाँ जा रही है ना, ये पूरा सबको ऐड करेंगे। तो one plus eight nine nine three twelve, twelve eight twenty twenty one, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन। इधर ऐड करिए तो फोर थ्री ट्वेल्व हो जाएगा, ये चार बार ती, तीन बार तीन चार है तो फोर थ्री ट्वेल्व हो जाएगा। ये सिक्स अकेले है, सिक्स रख दीजिए ऐसे। अब यहाँ पर हमें जो है Square मिल जाएगा, तो लिख देंगे सो एट सिक्स टू का Square जो होगा वो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर फोर केवल है तो फोर को ऐसे रख दीजिए, उसके बाद इसका भी यूनिट्स प्लेस केवल एक ही है, फोर ही है तो फोर को ऐसे रख दीजिए। फिर यहाँ जीरो है तो जीरो को रख दीजिए यूनिट्स प्लेस का नंबर। यहाँ जो टू टेंस प्लेस का डिजिट है उसको यहाँ लगा करके यहाँ पर क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, प्लस टू करेंगे तो क्या मिलेगा, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। और ट्वेंटी थ्री का थ्री जो है यहाँ रखेंगे, उसके बाद से जो टू है वो उसको हम ला करके अगले वाले में ऐड कर देंगे, प्लस टू तो मिलेगा हमें फोर्टीन, फोर्टीन का फोर रख देंगे यहाँ पर, और जो वन मिला यहाँ पर फोर्टीन में वन जो मिला, इस वन को हम ला करके यहाँ ऐड करेंगे तो मिल जाएगा six plus one seven, seven लिख देंगे तो ये मिल जाएगा seventy four lakh three thousand forty four. Okay, तो हमने ये फोर्थ तक सॉल्व कर लिया है और जो बचा हुआ जो टू सिक्सटी फाइव का है, ठीक इसी मेथड से जो है आप कर लीजिएगा और बिल्कुल आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching, bye.